बस आपको एप्लीकेशन को ओपन करना है, इसे इंस्टॉल करके ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले रजिस्टर होना है। तो रजिस्टर होने के लिए आप अपना इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र आईडी या Password डाल के यहाँ पे इसमें इंटर कर जाइएगा और आपको यहाँ पे एम पिन बनाने बोलेगा तो एम पिन बना लीजिएगा। सिक्स डिजिट का होता है तो उसे आप बना लीजिएगा। बनाने के बाद देखिए यहाँ पे लॉगिन होने के बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ थोड़ा सा जाइएगा तो यहाँ पे आपको मिलेगा सर्विस रिक्वेस्ट, इस पर आपको क्लिक करना है सर्विस रिक्वेस्ट पे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग्स पे जाना है। जैसे ही सेटिंग पे क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पे रीसेट Profile Password पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको देखिए यहाँ पे फॉरगेट Profile Password यहाँ पे दिया गया है तो इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एटीएम का कार्ड नंबर डालना है। यहाँ पे आपको एटीएम का कार्ड नंबर डालना है और एटीएम का पिन डाल के यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही सबमिट कीजिएगा तो उसके बाद आपको यहाँ पे आपका पा-, Profile Password बनाने के लिए ऑप्शन दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप अपना Profile Password नया बना सकते हैं और क्या-क्या आप यूज़ कर सकते हैं Profile Password बनाने में, यहाँ पे सब कुछ दिया गया है, सब कुछ मिला के आप यूज़ कर लीजिएगा। यूज़ करने के बाद यहाँ पे आपको कंफर्म पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही कंफर्म पे क्लिक कीजिएगा तो आपके मोबाइल फ़ोन में एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिर से डालना होगा। डालने के बाद आपका पूरा का पूरा काम हो जाएगा। तो देखिए मैं यहाँ पे यहाँ पे Profile Password यहाँ पे डाल देता हूँ। डालने के बाद यहाँ पे कंफर्म कर देता हूँ। कंफर्म करने के बाद देखिए ओटीपी आ चुका है। अब ओटीपी मैं यहाँ से इसमें डाल के सबमिट कर देता हूँ। ये ओटीपी मैं यहाँ पे डाल देता हूँ और इसे सबमिट कर देता हूँ। सबमिट करने के बाद देखिए यहाँ पे आप Profile Password चेंज हो चुका है। तो बहुत ही आसान है दोस्तों, YONO SBI के एप्लीकेशन को यूज़ करके आप अपने इंटरनेट बैंकिंग के Profile Password को चेंज कर सकते हैं। आपको बैंक जाने का कोई ज़रूरत नहीं है। तो अगर आपको ये छोटा सा video पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसी तरह video को देखने के लिए आप इस चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मिलेंगे अगले video में कुछ नई जानकारी के साथ। Thank you, धन्यवाद।